Hello student, त्रमा चलेक चला अपन moment of inertia अचलेक चला अपन simple problem पाहलेले होते त्या मदे आपन rectangle, square और ये सर्कल अचलेक चलापन triangle चा related problem पाहना रहोता त्यातला जो पहला प्रॉबलेम आ हे तो calculate the YMI for triangle of height 100 mm about axis passing through vertex 6, and parallel to base, if EMI is 10 raise to 6 mm raise to 4. आसा एक ट्रेंगल दी लेला है, हाँ ट्रेंगल आह सपुज, हाई ए बी सी हाँ ट्रेंगल आहि, हेच ए हाइट दी लेला है, ही हाइट है, इस हाइट अही तक है अस तो, सेंट्रोइड पॉइंट अस्तो जी हाँ है एच बाइट्री यहां तरवर अस्तो ओके आता तेनी काई सांगी तेला है कि हेचे हाइट किती देले है ट्रेंगल ची तरह हंड्रेड एमें अटा किया अट्री सांगी हाल ग्रुक्या रत किती देखेनगे में फेक्ड़ा आता कैने किती देखेंगले में तरव मेर शेउ है इसे, लुपले मेंद्व में था तरह करेंग होसwegen मैं मद्वय आता काई सी ड्री तेमगर है ग्सेने प्लेला या माई काडाय चा आही तेन काई देलेला है या माई आबाउट बेस is 10 दू 6 या माई दू 4 जो आइ बेस is आता ही तो बेस कोनता है अबी तो किती देलाए 10 दू 6 माई दू 4 हाइट दी लिलिया है हाइट हांड्रेड एम्म अथा बगा है चामध आपन जे शुरुवाती चा लेक्चर होते चामध आपन होर मिले पाहे लेले है ट्रेंगल चा बपती तर त्या चाहा अधर आप लेला क्या हो लागना रहे तर आशा पद्धतिन आपन यहां आप आप बेशला हा साध पार्लेल आक्सिस का अंग्सेता है हां संटर्वाद प्वेंक्ट आप मन्या है हाँ इस तो है संटर्राइड प्ग्ग्स टी अंतरा रहा है प् टी आंतरा है ने रिया का ए हैस टो ट्रेंगल शा वनहाब बी इंटु इन्टू एच यह होके देन B is BH Cube upon 12 and I apex BH Cube upon 4 तरहे तीम फ़र्मिल्याप लेा है ट्रेंगल चाहे आंग यहीं I X X मज़े Centroidal I G X X X 6 है यहामाए बी यहेक्च क्यूब अपन 36 आई I E B मॉझे बेस्चार यहामाए तो बी यहेच क्यूब अपन 12 आई अपक्स मनझे वर्टेक्स चाहां तो BH3 upon 4 तर आपने ला बेस चादी लेला है हमाय तहके फर्मीला का ई? BH3 upon 12 तर हेसक गया फर्मीलल है तो महमाला लग्षण ठीवाय है जाहिल तर आपने ला I base क्यों I A B मनए तो base A B आहे तेचा कहा फर्मीला है BH3 upon 12 ओके बी एच क्यूब अपन ट्वेल्थ, आई बेस किती दी लेला है, 10 रेस टू 6, mm रेस टू 4, बी महीत येगा हाँ, हाँ बी महीत नहीं अपन लेला, जो बी अपन लेला महीत नहीं है, मग बी लाभी असस्थी हुया, ह महीत ये अपन लेला हंड्रेड, सब हंड्रेड सा क्यूब अपन ट्वेल्थ, है चावर नकाई इल, तब बी ची वैल्यू इल, एम एम मले, बीच वैल्यू अप्लेला, कैल्कुलेटर सा वापर करा, बीच वैल्यू अप्लेला ये ते, बीच वैल्यू किती है नारा है, तरही तर तिर्कस गुना करकर आजा है, बी बरुबर है, 10 रास्ट तू 6, इंटू 12, अपान 100 साख क्यूब, मझा आप लला ही बीची वैल्यू इल तिर कस गुना कर प्रास मल्युपकिशन के लिए अवर तो माला बीची वैल्यू इता कल्कुलेटर जवापर करा बीची वैल्यू ये तिया ही 12 mm 12 mm ही वैल्यू बीची आली ले आही अता आप लला काय सागी एते ले calculate Yamae passing through vertex parallel to base. So this is a vertex, C is vertex passing through vertex parallel to base. तर H about Yamae काणाई से. तर आप लाला तो formula तमीज ससाइंगी दला आही. क्या अपनेhe formula पाहिले ले आही. Yamae about apex, मजे से तो vertex आपन धुरूया. B, H cube upon 4. तर तो formula आपन ही तो टाकुया. I, vertex. I, vertex. Y, apex. बरोबर बी एच क्यूब आफ़न फोर बी एच क्यूब आप़न फोर बीच वैल्यो आता अपण का लेले आहे । बारा धी फ क्यूब आए । ह हंड्रेट लेले आहे 100 सा क्यूब आप़न फोर तर हे जे आन्सरीalth आयाहे ही मुझे Magic यह में आया है तेच जे युनित आस्त, तर यह उत्तर रेता है 3 इंटू 10 आस्तू 6 mm आस्तू 4 तर बागा ट्रेंगल जे पन प्रोब्लेम सोड़वत आस्ताना, अपलेला पहलें दा काय करावा दागर? तर अपलेला आदि समझुन के अवला गेल प्रोब्लेम, तया चानँ तर अपलेला जे फार्मीली आपना ही, तेल लक्षतस्थ हवाजा है तुम्ही, तेल फार्मीली जादर गेला प्रोब्लेम सोलब करावे लगती। तो नेक्स्स प्रॉब्लेम में तुमाला हूं वर सरी तो आता जास हो तता सेब तो प्रॉब्लेमा है फक्त ही ते ही तो वेली चेंज जाली ले आएं कल्कुलेट यामाय फॉर ट्रेंगल ओफ हाइट 100 mm आप अक्सिस पासिंग थू वर्टेक्स और पैरलल तो बेस इफ यमाय बाद बेस इस 10 raise to 7 mm raise to 4th so answer is i vertex mi about vertex is 13 to 10 raise to 6 mm raise to 4th तरह गरी करन पाँ So the next problem is an isoscalous triangle section abc has base width 80 mm and height 60 mm determine the yami of the section about the cg and center of gravity centroid center of gravity of the section and the base bc okay बगाई शो सेल स्ट्राइंगल आ है ते अच्छा मदे base bc दी ले ले ला है अच्छा मदे base bc दी ले ले ला है मझे तो आपन नाउ चेंज कर आए आसा a bc करना bc हा बेस आ है ठीक है है तो आछ खेंख वीर्थ दी ले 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 है a1 cm ले ले बेस वीर्थ दी ले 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 5 cm ले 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 3 cm T तर है जा सेंट्रोइड पॉइंट हाज आ है कि वह सी जी यह तो यह जी पॉइंट है एक्स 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 तरह आपने लगाए काड़ाएचे कि डिटर्माइन यह मैं आप सेक्षिन आबाउट सी जी मांजेच आई जी काड़ाएचा है आणि आई बेस गाड़ाएचा है मैं जी बीसी ओके आथा आपन जी ट्रैंगल चाब अप्तित पाहिलेला हो तो तेच फॉर्मिला इसो स्केलस ट्रैंगल चाब अप्तित पन आपन आपन मुणू शोकतो एरिया हा वाइबार हा आई एक्स एक्स हाजो सी जी आहे क्यों आई से आपन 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 क्यूब बाए चत्तिस ओकी माँ बी दी लेला है बी दी लेला है आईशी इन्टु एच एच आहे साथ 60 चा क्यूब अपाउन 36 जा एंसर इल तैं एम एम रस्टु फोर मने लेड़ कल्कुलेटर तावा पर गणा तर रहेच जा एंसर आता है 480 इन्टु 10 रस्टु 3 कि का लिए पसे पाइला एंसर जाना तो चल्स देने आई बेस आइज इंगा जाकर यहाँ आय बेस पाकुंता का ज़र फोर मिला है तो का यह बी एच-क्यूब अपाउन 12 ऐ फोर मिले तुमाले पर इकशे तो आप राय चाहें बी दी लेला आई ची जर फोर उंसर फोर मिले य येच सिस्टी सा क्यूब अपाउंड ट्वेल येचा जा एंसर एता है ते एमेम रेस्टो फोर मदे कल्कुलेटर जावा पर करा तो येचा एंसर एता है वन पॉइंट फोर्टी फोर इंटू 10 रेस्टो 6 सिंप्ली फोर्मीलिया मदे पूटअप कराएजाएं फक्त अपुलेला ही करड़ पाई जए बेस चा एंसर ओर है थिन फोर्मीलिया ही एक वर्टेक्सhow प्रोब्ले सेंपल idea आप्सा प्रॉर्मीला ही येचा बेस छ क्या एक स पाउप्लेटर नहीं फोरर्मीला ही आनी फोर्म 100 mm, about an axis, passing through vertex, and parallel to base, if I am I, about base is 10 raise to 4 mm raise to 4, तर हे problem, तुम्हाला में पहिला जो problem दिलेला हे, त्यानु सरा सोडवाय चाहे, हो मुख साथी हा problem तुम्ही गह चाहे, तर हे चामा दे, अप लाला जे एंसर एता हे, हे तुम्ही काड़ाय चाहे, एंसर जे एता हे, आई वर्टेक्स, परोबर, 3 into 10 raise to 4 mm raise to 4, आसे एता हे, हे तुम्ही गही प्रॉब्लेम सोडवाय चाहे, हे होमवर साथी गया, कारना पहला जो problem गेत लेला हे, तो सेम काड़ाय चाहे, हे तुम्ही, हाज दोन होमवर्क मी आता दिलए लेट नेक्स्ट प्रॉब्यम हे, हाज थोड़ा सा वीचार कनने थार गा प्रॉब्यम हे, कारना है चमदे तेनी पैर्लेल एक्सिस थेरम वापरा मंदेला है बगा परेतेक दमिजांग तो एन इक्विलेटरल ट्रेंगल है ज़ बेस 100 mm यूजिंग पैर्लेल एक्सिस थेरम केल्कुलेट यामाई अबाउड बेस तर हिता आपलेड़ा डायेकली फार्मिला यामाई आबाउड बेस वापराईचा नहीं जरी आपले अबाउड फार्मिला आ अетрीटो हिता नागा वाज यूजिंग पैर्लेल एक्सिस थेरम केल्कुलेट यामाई आबाउड बेस तर हेचा मदे तेनी बेस दी लिलाए ठीक है? एक्विलेटरल ट्रेंग्ट को मजज़का आए की सगड़ा पाजू? सार के आसता आल साइड्स आर इक्वल आणी तेनचा मदलाजो अंगल आसतो तो की ते आसतो? 60 डिग्री जासतो 60 डिग्री अंगल आसतो ठीक है? हैनी बेस दी लिलाए 100 mm बेस दी लिलाए 100 mm बगा बेस 100 mm दी लिलाए आपन आपन नाव दी हुआ ही ते A, B, C, H ट्रेंगल है एक्विलेटरल ट्रेंगल तर हेचा मदे जो जी आहे तो इतास ना राहे जी पोईंट आसना राहे Companiesha, X, X, Aksis आतना राहे एचा जई अंतर हे हेच जवाउ अंतर हैτε कि आतना राहे? H, Y, 3 H, Y, 3 अंतर हासना राहे यह हाईट दी लिलेए नाही है हाईट दी लिलेए नाही हाईट दी लिलेए नाहीं पेंडिकुलर टापतो इता, मझे ट्रिगोनामेट्री आपनेला महिते आही, त्याचा वापर इता कराएचा आही, त्रिगोनामेट्री मदे जो वापर आहे तो आपनी इता करूया, आता है चामादे शाग्डे साइड छा, एक्विलाटरल असना मुणे एसी पन साइड का आह है आणनी एबीपन साइड का है हांड्रेड असना रहा ही, मगी ता आपन साइन ठीटाव अपरोया, साइन ठीटा बर उपर, आता है जा साइन सिक्स्टी घेतला, साइन ठीटा मनें सेथा, ठीटा असना रहा है, इस इक्वल टू, सवमोर्चीजी का अबाज़ आ है, तो O मन तो सपोज C O upon this A C. So C O is A C sin theta. A C ही जिया है ती पन हंड्रेड अजा नारे करा है एक्विलेक्टर अंगल आहे त्यामोज सा गया साइड इसका है आजा है सेम आजा नारे A C is equal to C B is equal to A B is equal to 100 तर ही तर A C वर अबर 100 साइन theta की त्या है है? theta 60 तर आप लगा जे answer ये ते C O ये ते C O मन जेज का है है इता ये चाहे है ये च च उत्तर ये ता है तर ये तुम्हें कैलकुलेटर सा अपर करा तुमाले ये ते 66.60 86.60 एंसर तुमाले ये ता है मज़े आपले ये च में जेला है आता आपले लगाय करा जे एरिया काड़ा हो लागल करना पर आपले लगा एक सिस्थेन हो अपराइच है एरिया बरुपर का है? 1.5 इंटु B इंटु H ट्रेंगल चा जो एरिया जो तो mm रस टु mm चा स्क्वेर ये ये अरा है एरिया ओके? नेक्स्ट अपला जो पैरलल अक्सिस थेरम आही तो पैरलल अक्सिस थेरम काई संगतो आही? तर तो ये अपन पाहिले ला है Ib is equal to Ig moment about centroidal axis plus product of area and square of distance between two axis ओके? between two axis तर H बाइ 3 इता अपला लागे हावा लागना रही इता काई गहना रही? आपन H बाइ 3 है आपन गहना रही कारणका इता जे दोन हेचा मदला आंतर आही हीता H बाइ 3 आसना रही ठीक है? H बाइ 3 ता square कारणका हीता जे वाइ बार आही y-bar तेका है h by 3 हीता यह चीह हूं हाई एच हा ट्रेंगल चा है त्या मुला हीता y-bar अपले लगे हावा लागल h by 3 चा स्क्वेर तर ig किती का ड्लेल आ है ig चा काई आ है ig चा फॉर्मिला जो आ है तो ट्रेंगल चा फॉर्मिला आ है bh cube अपन 36 i-x-x कारण x-x axis हा a बिला पैर्लेल आ ही i-x-x ok i-x-x प्लस a h by 3 चा स्क्वेर i-x-x तेदा फॉर्मिला का यह है तर bh cube अपन 36 प्लस area इंटो h by 3 चा स्क्वेर कारण का है डिस्टंस का यह था डिस्टंस पर्पेंडिकुलर डिस्टंस बिट्वीन टू एक्सिस ok तर b दी लेला है 100 इंटो h h आपन कारण लेला है 86.60 तेचा क्यूब अपन 36 प्लस ब्राकेट मदेटा का area यह था तुम्हें डायरिक लें अंसे लिए उशक्ता क्यों आसको रूए आपन वन हाप इंटो हंड्रेड इंटो 86.60 इंटो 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 येच येच कीतियें येच आपन कार लेला है 56.60 अपन 3 चा स्क्वेर तरहे तुम्हें स्वाल करा तुम्हाना जे अंसर आहे ते अंसर तुम्हाना यून जाए 5.412 इंटो 10 रस तो 6 mm रस तो 4 ओके जा जे अंसर बगा इंटो येच आमदे पैरलल एक्सिस थेरम वापरत आस्ता ना ही तजर ही येच तुम्हासल इंटो ट्रेंगल ची हैट है पन आपन पैरलल एक्सिस थेरम मदे हीटो यबार घेटो मजे इच आइज प्लस H-Square पन ही तो ये हो आए बारास्त, त्यां मनुनु ये जो पर पेंडिकूलर डिस्टास बीटून बोल थे स्पीुमिल्भ क्योटारे अचिछे स्वाड़ल अच्शेदल। confusion हुँ दिऊना का अपला जो formula है AB जा में जो parallel axis ते रमना तो का है IG plus AH square पन हिता H है का है distance between perpendicular distance between both axis XX and AB पन हिता आपन H हा का है? ट्रेंगल जाई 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 मनू आपन हिता का है मनू या अटला है H1 मनू या ठीक है हेला का है मनू या H1 मनू या मन्जे तुम्जा confusion होनार नाई इता H मन्जेच का है H1 by 3 हे H आच आच नारा है तो या बार तो है H मनू या है H बोर बर Y bar is equal to H1 by 3 So H1 by 3 मन्जे तुम्जा इता confusion होनार नाही ठीक है राशा पद्धतीन तुम्ही प्रोब्लिम स्वाल कराईचा आही अच्छे तीते भगा प्यार्लेल एक्सिस थेरम मदे हाजो अपन गेतो नाई एच हाई एच का आसतो वाई बार आसतो क्यों आँ डिस्टन्स बिट्विन परपेंडिकुलर डिस्टन्स बिट्विन सेंट्रोडल एक्सिस एन बेस तन्स थे अमुणा आपन इता रखेंड़ गिट्विन परथ प्रोब्लम स्वाल के लिए चनत मी इता परथ एक दा रखेंड़ ने उनन परथ एच वन शांग अगितली लाए ही टोटल हाइट और ट्रेंगल आणी यच वरोबर यच वन वाई थ्री अशा पद्धत इन जर गेत लाता तुम सही तो यच चा कन्फूजन होना नाहीं पन मला ओरते तु मला है समझ ला से आएक एक एक्विलेटरल ट्रेंगल ने लेला है कि अंता सर्क चाहे पक्तित प्यादल एक्सिस्थे रम वाप्राइज़ा नहीं है तो अपन अपन एच वू एच कैपिटल काड़ होया है कि कैपिटल एच यह हाइट है सपोज तर है जमाद है जे साइड दी ली लिया है ती दीड शे एमेमा है बन फिप्टी एमेमा है ओल साइड सारी इक्वल इन इक्विलेटरल ट्रेंगल ठीक है अंता है चतला एंगल कि त्यास तो 60 डिग्री अपने इता एबीसी मानुया एबीसी तर हे एक्स एक्स है यह ता पैरल्ल एक्सिस वापुराइज सी गरज नहीं तर हेचा मद है आत्ता सरक्स साइन थिता वरोबर साइने थिता परीटस इसवा इसेट थिन तो सी ओ रवापन एचा थिता स्षाज परीड थे चांँँा अंगलुदीक है सो हेचा जे उत्तर हैता है तेत है 129.9 Tm करुण भागा CO मनझेच काया है H है होके मग आप लेला एनी वाप साइड मग आपन ही साइड घ्यू शकतो ठीके A B ही साइड है आपन काय गड़ो शकतो नूमेंट ऑफ इनर्शिया काड़ो शकतो आए बी वरोबर काया है फार्मिला तरहीत भी एच क्यूब आपन 12 हाँ IAB आलोंग बेस ही एक कुछला तरही एका साइड चालों आप लेले आमाय काड़ाएच है मग आपन AB मनझे बेस पन गड़ो शकतो ही साइड है ही साइड है पन आप लेले हाँ फार्मिला मग एती बेस चालों और IAB गेच लेल भी एच क्यूब आपन 12 तरह बी दी लेला हाँ B आहे 150 इंटो एच 129.90 तरहा क्यूब आपन 12 ये ये उत्तर ही ये ते तोंस आणसर आशे mm रच तो 4 ये जे उत्तर है ते 27.4 इंटो 10 रच तो 6 ये उत्तर है ते तोंस आणसर आशे नेक्स प्रोब्लेम, कैल्कुलेट एमाय ओफ ट्रेंगल, हैविंग बेस 150 mm, हैट 200 mm, अबाउट इस बेस और सेंट्रोड अलक्सिस पैरलल टू बेस, इता पैरलल अलक्सिस थे रहा पर आशा मंडेल नहीं है, तो आपन डारेक्टली फॉर्मिला ट्रेंगल चा जो आए, बेस आणि आई जी, हाफ और मिला डारेक्टली तो आपराईचा आए, तो रही समझाई ABC हाँ ट्रेंगल आए, ABC इस ट्रेंगल, हाँ जी पॉइंट आए, हाए एकस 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 इसा है, ठीके, आणि है चमद आप लला, बेस दी लिला है, दीड़ शे, बेस की दी दी लिला है, दी हाइट दोन शे एमेम, हाइट दोन शे एमेम दी देला है, ओके, तर हैचा मदे डारेक्टली काई कर आएकसा है, फ़र मिलाच स्वाप पर आएकसा है, आई बेस, वरोबर आई A B, वरोबर बी एच क्यूब अपन ट्वेर, तर बी की दी देला है, दीड़ शे, इंटु एच दोन शे चा क्यूब, अपन ट्वेर, यह जाएन सरी, ते एमेम दी देला है, अपन पोइला पॉइंट जाला, अब उट्स बेस, बेस चा अबॉट हाँ, यह माई केल क्यूएट के लिला है, हाँ ए तो है, अंड्रेड इन टू, 10 देला है, नेक्स्ट अपन लिला काय कराई है आप हिला जाला पॉइंट अन्दुसरा desse ज्रा सेंट्रॉड एक्सिस इस आप लेले मा कल्कुलेट करा है जाए खृट जो कि नूश गी जी का थे एक्स थी SHUme फॉो पॉट है अमाने सेंट्र फर्मिला है टॉकह यारे थृआंकल ऑपाऊ 36 लंग्षके ओन 8उब एक्ष दोनशे चक्यू आपान थर्टी सिक्स तरहे जा एंसर ही ते एम्पल प्रॉब्लम आहे तरहे आशा पत्य ते जे शेंपल प्रॉब्लम आपन सोड़ वाये जा आहे आणी एचा नंतर चालेक चला पन थोड़े से कॉंबिनेशन चे प्रॉब्लम आपन पाहना रहा होद शिवाये सेक्शन चे प्रॉब्लम पाहना रहा होद आज आपन ही तस थामता होद